कांग्रेस नेता pappu yadav मंगलवार को दिल्ली से बिहार पहुंचे। इस दौरान उनकी तरफ से सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट कर सुरक्षा हटाए जाने का दावा किया गया। उन्होंने एक्स पर लिखा कि बागडोगरा एयरपोर्ट पर उत्तर दिल्ली से पुणे पूर्णिया जा रहे मुझे वाई सिक्योरिटी सुरक्षा प्राप्त है, लेकिन कांग्रेस में शामिल होते ही मेरी सुरक्षा में तैनात सारे पुलिस बल को हटा लिया गया। पूर्णिया सीमांचल कोसी में मिल रहे मुझे आशीर्वाद से बीजेपी भयाक्रांत थे। pappu yadav ने आगे लिखा कि मुझे अपनी चिंता नहीं है, पूर्णिया और देश में पूर्ण परिवर्तन के लिए सब कुछ न्योछावर, मेरी सुरक्षा से खिलवाड़ बीजेपी और जदयू को बहुत भारी पड़ेगी। pappu yadav ने हाल ही में अपनी पार्टी जन अधिकार पार्टी का कांग्रेस में विलय करते हुए खुद भी हाथ के साथ हो गए थे। तो जिस तरीके से ये फैसला उनका रहा, उसके बाद उनकी वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा हटाई गई, उनका ऐसा कहना है। बता दें कि पूर्णिया सीट को लेकर उठापटक अभी शांत नहीं हुई है। जेडीयू एमएलए बीमा भारती के आरजेडी में शामिल होने के बाद पूर्णिया सीट को लेकर घमासान शुरू हो गया था। pappu yadav ने इसी घमासान के बीच एक्स पर पोस्ट कर लिखा था कि मर जाएंगे कांग्रेस नहीं छोड़ेंगे, दुनिया छोड़ देंगे, पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। इसके साथ pappu yadav ने कहा कि मैं एक परिवार, विश्वास, आशीर्वाद और एक पार्टी की विचारधारा से जुड़ गया हूं। मैं कोशी के साथ साथ दो सालों से सीमांचल और पाँच सालों से बिहार के लिए काम कर रहा हूं। उन्होंने कहा कि lalu yadav चाहते हैं मैं madhepura से चुनाव लड़ूं, लेकिन मैंने इसे ठुकरा दिया। मैं पूर्णिया को नहीं छोड़ सकता। यही नहीं, pappu yadav ने कहा कि lalu yadav चाहते थे कि मैं उनकी पार्टी में शामिल हो जाऊं, लेकिन मुझ पर राहुल गांधी ने विश्वास जताया, इसलिए मैं कांग्रेस में शामिल हो गया। कांग्रेस की तरफ से मुझे जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी मैं उसे निभाऊंगा। अगर पार्टी मुझे चुनाव लड़ाएगी तो मैं पूर्णिया से चुनाव लड़ूंगा, कहीं और से नहीं। अब देखते हैं इस पर कांग्रेस और आगे lalu yadav का क्या फैसला रहता है। लेकिन pappu yadav ने जिस तरीके से ये चुनाव से पहले बड़ा फैसला लिया, ये सभी के लिए चौंकाने वाला फैसला था, क्योंकि ज़्यादातर कयास यही थे कि बिहार की सत्ता में विधानसभा चुनाव के नज़रिए से भी और आंकड़ों के नज़रिए से भी देखें तो आरजेडी मजबूत और pappu yadav को आरजेडी के साथ जाने का कहीं ना कहीं फैसला लेना चाहिए था। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।